नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया, पीएम सूर्य घर योजना का नया पोर्टल हमारा स्टार्ट कर दिया गया है और इसका उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ये जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पीएम सूर्योदय योजना के तहत एक नया पोर्टल हमारा लॉन्च किया है, PM Surya Ghar dot G O V dot in शुरू कर दिया है। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत प्रति महीने 300 यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी। मंगलवार दोपहर 13 फरवरी 2024 को एक बजकर दस मिनट पर प्रधानमंत्री जी ने एक्स पर ट्वीट करके ये जानकारी हमारी दी है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको संपूर्ण जानकारी बताएंगे कि किस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस प्रकार से आपको कितनी सब्सिडी आपको दी जाएगी, वेंडर आपको कैसे होगा, कैसे प्रकार से आप अपना ई मीटर आप आवेदन कर सकते हो, कैसे आपकी सब्सिडी मिलेगी, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। ये देखिए हमारा एक्स के ऊपर ये हमारा ट्वीट किया गया है एक बजकर दस मिनट पर, और ट्वीट में हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसका बिल्कुल घोषणा कर दी है। अब आपको बता दूं इसके लिए आवेदन किस प्रकार से होगा। सबसे पहले तो आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आपका अपना मोबाइल नंबर, आपका बिजली का बिल और आपके पास एक शपथ पत्र होना आपका आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से आप आवेदन कर सकते हो। इसमें आपके मोबाइल नंबर के साथ आपको लॉगिन करना होगा, आपको अपनी ईमेल आईडी भी चाहिए और आवेदन करने के बाद में डिस्कॉम से आपको अप्रूवल के लिए वेट करना होगा और अप्रूवल होने के बाद में आपको अपना ई मीटर के लिए आवेदन करना होगा। और जैसे ही आप अपना ई मीटर के लिए आवेदन करते हो और ई मीटर आवेदन होने के बाद में आपको अपना कैंसिल चेक वगैरह आपको एंटर करना होगा। और जैसे ही आप अपना कैंसिल चेक वगैरह डिपॉजिट कर देते हो तो 30 दिन के अंदर आपके अकाउंट के अंदर आपकी सब्सिडी मिल जाएगी। तो इसके लिए अप्लाई के लिए हम आपको ले चलते हैं इसकी ऑफिशियल पोर्टल के ऊपर P M Surya Ghar dot G O V dot in. इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अप्लाई का ऑप्शन है, आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। रजिस्ट्रेशन की सारी की सारी जानकारी आपको दी गई है। स्टेप वन में आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, इलेक्ट्रिसिटी डिस्कॉम कंपनी को आपको सेलेक्ट करना है, enter your electricity consumer number, आपको अपना बिजली का नंबर डालना है, एंटर your mobile number और एंटर ईमेल आईडी। ये डालने के बाद में सेकंड स्टेप आपको यहाँ पर दी गई है, log in with consumer number and mobile number, apply for the roof solar as per the form. और थर्ड स्टेप इस प्रकार से ये देखिए डिस्कॉम का अप्रूवल आएगा और यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन के लिए आपको होगा ई मीटर के लिए आपको नेट मीटर के लिए आवेदन करना होगा और नेट मीटर जैसे ही अप्रूवल हो जाता है उसके बाद में आपको यहाँ पर 30 दिन के अंदर आपका जो भी सब्सिडी का अमाउंट है वो आपके बैंक खाते के अंदर जो भी आप कैंसिल चेक लगाओगे उसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन की बात करें तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप ये अलग से एक विंडो हमारा रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया तो यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है सीधा और यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर ये कैप्चर कोड डालकर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर कर लॉगिन कर लेना है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर हम हमारा स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं, राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो राजस्थान सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट हमें यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर लेना है, जिस डिस्ट्रिक्ट से आप रहते हैं उस डिस्ट्रिक्ट को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी डिस्ट्रिक्ट आपका है डिस्ट्रिक्ट हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन, यहाँ पर आपको अपनी डिस्ट्रीब्यूशन आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका है, और यहाँ पर आपको अपना कंज्यूमर नंबर डालकर आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर के लिए आपको दिया जाएगा, उसमें आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालकर आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा और I am interested के लिए ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये सभी स्टेट के ऊपर अलग अलग है, तो यहाँ पर हम आपको एक एग्जांपल आपको बता रहे हैं। तो देखिए रजिस्ट्रेशन के लिए इस प्रकार से आपको डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट हम कोई भी हमारा सेलेक्ट कर लेते हैं। डिस्ट्रिक्ट के बाद में टाउन आपको सेलेक्ट कर लेना है, हम टाउन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। नेम ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिवीजन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और नेम ऑफ सब डिवीजन यहाँ पर हमें सेलेक्ट कर लेना है और नेम ऑफ एप्लीकेंट यानी कि जो आप अप्लाई कर रहे हो उस एप्लीकेंट का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। हम यहाँ पर नेम ऑफ एप्लीकेंट लिख देते हैं। ये एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको father name, husband name, owner name जो भी है यहाँ पर आपको लिख देना है। और यहाँ पर ये लिखने के बाद में name of institute of industries आपको यहाँ पर उसका नाम लिख देना है जिससे आप अपना रूफ इंस्टॉलेशन कराने वाले हो। और यहाँ पर आपका एड्रेस आपको लिख देना, हाउस नंबर वगैरह जो है आपका ये आपको पूरा भर देना है। और यहाँ पर आपको अपना विलेज लिख देना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर वगैरह लिख देना है, जो आपका मोबाइल नंबर है, टेलीफोन नंबर है। और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। ये दोनों आपको करेक्ट लिखना है दोस्तों, ध्यानपूर्वक आपको ये लिखना है। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी लिखनी है। ईमेल आईडी लिखने के बाद में यहाँ पर पीएसपीएल कंज्यूमर अकाउंट नंबर आपको अपना लिख देना है, पिन कोड वगैरह लगाकर। तो यहाँ पर पिन कोड लगा देते हैं हम। यहाँ पर पीएसपीएल कंज्यूमर अकाउंट नंबर आपको अपना लिख देना है।
और यहाँ पर name as P S P L यानी कि जिसके नाम पी एस पी एल बिजली है उसका आपको यहाँ पर एप्लीकेंट नेम यहाँ पर लिख देना है। और यहाँ पर आपका ये बोल रहा है सब्सिडी रिक्वायर्ड, तो सब्सिडी अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप यस कीजिए, अगर आप सब्सिडी नहीं चाहते हैं तो सब्सिडी not required पे आप क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर सब्सिडी चाहते हैं तो सब्सिडी रिक्वायर्ड पे क्लिक करेंगे। ये चेक बॉक्स पे आपको टिक करना है और यहाँ पर आपको डेट देखने को मिल रही है, तेरह फरवरी आ रहा है और उसके बाद में आपको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई के बाद में आपके ईमेल आईडी के ऊपर और आपके मोबाइल नंबर के ऊपर आपको एक ओटीपी मिलेगा, वो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। अब बात करते हैं कि यहाँ पर वेंडर्स के बारे में, तो यहाँ पर देखिए सभी स्टेट्स के बारे में अलग-अलग है। तो यहाँ पर वेंडर्स की जानकारी आपको देखनी है तो ये देखिए वेंडर्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको सब्सिडी के बारे में दिया जा रहा है, एक किलो वाट के पीछे आपको कितना सब्सिडी का अमाउंट दिया जाएगा, ये देखिए ये सारी की सारी डिटेल्स आपको दी जा रही है। ये सभी स्टेट्स की अलग-अलग है और यहाँ पर सारे के सारे वेंडर्स का नाम आपको देखने को मिल रहा है और उनके मोबाइल नंबर वगैरह सारा का सारा आपको यहाँ पर डिटेल्स आपको देखने को मिल रही है। इस प्रकार से वेंडर्स के बारे में जानकारी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और ये सारी की सारी डाउनलोड आप कर सकते हैं। सारी की सारी डिटेल्स आप चेक करना चाहो तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब हम आ जाते हैं दोबारा से होम के ऊपर और सब्सिडी अमाउंट अगर आपको देखना है तो यहाँ पर देखिए हम होम के ऊपर आ गए हैं साइट का। साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए सब्सिडी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है सेकंड ऑप्शन। तो सब्सिडी स्ट्रक्चर के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दिखाई जा रहा है कि पीएम सुरक्षा घर मुफ्त बिजली योजना subsidy for residential household. तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये जो सब्सिडी मिलने वाली है ये आपको घरेलू रूफ के ऊपर ही आपको मिलने वाली है, यानी कि घर की छत के ऊपर अगर आप ये लगवाते हो तो ये आपको ये मिलेगी। तो ये अट्ठारह हजार पर किलो वाट के हिसाब से आपको मिल सकती है, तीस हजार पर किलो वाट से आपको मिल सकती है दो किलो वाट तक। तो यहाँ पर देखिए इसका क्राइटेरिया दिया हुआ है, एक किलो वाट से लेकर दो किलो वाट में आपको तीस हजार से लेकर साठ हजार सब्सिडी आपको दी जाएगी। दो किलो वाट से लेकर तीन किलो वाट के बीच में अगर आप लगवाते हैं तो साठ हजार से अठहत्तर हजार और तीन किलो वाट से अगर अबाउ आप लगाते हैं तो अठहत्तर हजार प्लस आपको सब्सिडी यहाँ पर दी जाएगी। इसी प्रकार से हम होम में आ जाते हैं और ये देखिए वेंडर्स के बारे में जानकारी चाहिए तो आप यहाँ पर वेंडर्स के बारे में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वेंडर्स के बारे में जानकारी आ रही है हमारी और सभी स्टेट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अपने वेंडर्स की जानकारी देखना चाहें तो देखिए राजस्थान से बिलोंग करते हैं हम, तो हम राजस्थान में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए राजस्थान के हमारे तीन वेंडर्स हैं, जयपुर विद्युत वितरण, अजमेर विद्युत वितरण और जोधपुर विद्युत वितरण। जिसका भी आपको देखना है आप उसके ऊपर सामने जाकर क्लिक पे क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए सारे के सारे हमारे ये दिखा देगा डिस्कॉम की सारी की सारी जानकारी और यहाँ पर ये आप पेजेस में देख सकते हैं। और इसी प्रकार से हम होम पे आ जाते हैं दोबारा से। होम पे आने के बाद में डिस्कॉम के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो ये देखिए डिस्कॉम के ऊपर क्लिक करेंगे। पोर्टल के बारे में आपको अप्लाई करना है तो कैसे आप कर सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए पोर्टल लिंक है, डिस्कॉम का पोर्टल लिंक यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, जैसे कि आप गोवा से बिलोंग करते हैं तो ये देखिए गोवा सामने आ रहा है और यहाँ पे डिस्कॉम का लिंक आ रहा है, आपको इस लिंक के ऊपर जाकर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा वेट आपको करना होगा और ये देखिए हमारा यहाँ पर ये खुल रहा है और ये अप्लाई फॉर रूफ सोलर, ये देखिए सभी स्टेट्स का अलग अलग प्रकार से आप इस प्रकार से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए थोड़ा सा नेट दोस्तों स्पीड स्लो है और यहाँ पर देखिए होम के ऊपर लगाना है, ये सारी की सारी डिटेल्स आ गई है और यहाँ पर आपको ये सारी की सारी डिटेल्स, कंज्यूमर नंबर, सब्सिडी चाहिए या नहीं चाहिए और इस रूफ आपको स्क्वायर फीट कितना है, बिलिंग साइकिल आपका क्या होना चाहिए, मंथली है कैसा है, एवरेज बिल कितना है, ये सारी की सारी डिटेल कर कर अलग अलग स्टेट्स की अलग अलग प्रकार से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर हमारी सारी की सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल रही है। इसी प्रकार से हम दोबारा से इसके होम में आ जाते हैं और यहाँ पर हम होम पे आ जाते हैं। तो ये डिस्कॉम की इंफॉर्मेशन तो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। अब आपको कॉन्टैक्ट डिटेल ऑफ डिस्कॉम्स, आपको उनकी डिटेल्स के बारे में जानना है तो यहाँ पर देखिए हम कॉन्टैक्ट डिटेल ऑफ डिस्कॉम के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा देखिए सारे के सारे स्टेट्स के बारे में जो भी डिस्कॉम्स हैं सभी की यहाँ पर डिटेल देगा, विथ मोबाइल नंबर हमें यहाँ पर दिखाई देगा, ईमेल आईडी भी देखने को मिलेगी, एड्रेस भी हमें देखने को मिलेगा। तो हम राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो हम यहाँ पर राजस्थान का ही चेक करते हैं सबसे पहले। तो हम नीचे आ जाते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और राजस्थान का हम वैसे चेक भी कर सकते हैं सर्च करके। तो यहाँ पर देखिए राजस्थान का आ गया है, जयपुर विद्युत वितरण का आ गया है, अजमेर विद्युत वितरण का आ गया है, जोधपुर विद्युत वितरण का आ गया है। इनका एड्रेस आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर ईमेल आईडी वगैरह देखने को मिल रही है और यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर, कॉन्टैक्ट पर्सन का नाम भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस प्रकार से आप ये सारी की सारी जानकारी आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं हमारी और डिटेल्स के बारे में, तो हम यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए हमें सारी की सारी डिटेल्स दिखा रहा है कि कौन हमारे को यहाँ पर फाइनेंस करने वाला है। जो भी बैंक्स है सभी बैंक्स के नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका खाता है तो आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट करेंगे तो उसके बारे में सारी की सारी जानकारी आपको देखने को मिलेगी। मैक्सिमम लोन अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, मिनिमम लोन आपको टाइम पीरियड देखने को मिलेगा, कितने टाइम पीरियड के है, यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर बैंक मैनेजर का आपको यहाँ पर विथ मोबाइल नंबर और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी के साथ यहाँ पर सारी की सारी डिटेल देखने को मिलेगी। अगर आपको आईसीआईसीआई बैंक के बारे में जानना है तो ये देखिए बैंक के ऊपर आपको क्लिक करना है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर उसके रिगार्डिंग आपको देखने को मिलेगी। जो भी फाइनेंस यहाँ पर करने वाले हैं बैंक, वो मैक्सिमम कितना अमाउंट कर सकते हैं, कितने टाइम पीरियड के लिए कर सकते हैं, उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहेगा और उनका ऑफिसर्स का बैंक मैनेजर का नंबर विथ ईमेल आईडी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। एक बैंक का और मैं आपको बता दूं, हम यहाँ पर पेटीएम का भी बैंक दिया गया है। यहाँ पर देखिए पेटीएम बैंक को भी यहाँ पे शामिल किया गया है। तो पेटीएम बैंक के बारे में आप जानना चाहें तो यहाँ पर देखिए पेटीएम बैंक भी हमारा ये दिखा रहा है और यहाँ पर maximum loan amount hundred percent project of the cost. ये देखिए यहाँ पर सबसे मेन चीज यहाँ पर दी गई है कि जितने का प्रोजेक्ट है हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पर लोन दिया जा रहा है और अप टू थ्री इयर्स के लिए दिया जा रहा है और नेट रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका seven point four six thirteen percent है और टाइप ऑफ लोन रेजिडेंशियल है आपका। और ये देखिए और यहाँ पर हमारे पेटीएम के जो मैनेजर हैं उनका यहाँ पर नंबर भी यहाँ पर दिया गया है। जिस भी बैंक से आपको ये फाइनेंशियल की जरूरत है, ये इतने बैंक हमारे यहाँ पर शामिल किए गए हैं। उम्मीद है इनमें से आपका भी कोई ना कोई बैंक होगा और आप भी इनसे बिल्कुल देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा मैक्सिमम खाते बैंक ऑफ बड़ौदा में देखने को मिल जाते हैं। तो ये बैंक भी हम आपको चेक करा देते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा में हम गए तो यहाँ पर देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा ने सारी की सारी जानकारी यहाँ पर दे रखी है। मैक्सिमम लोन अमाउंट आपको दे रखा है और यहाँ पर देखिए टाइम पीरियड दे रखा है थर्टी इयर्स के करीब दे रखा है और यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है एट पॉइंट फोर्टी परसेंट और यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के जो मैनेजर्स हैं, असिस्टेंट जनरल मैनेजर हैं, उनके नंबर यहाँ पर दिए गए हैं और लैंडलाइन नंबर भी यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं और ईमेल आईडी भी यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। तो ये फाइनेंशियर हैं हमारे जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और नॉलेज सेंटर के बारे में हम क्लिक करेंगे तो नॉलेज सेंटर के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आपको सारी की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपको किस प्रकार से क्या करना है बैंकर्स की, और यहाँ पर जो भी डिटेल्स है आप यहाँ पर व्यू के ऊपर जाकर आप क्लिक कर सकते हैं। ये सारी की सारी डिटेल्स आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो आपका सोलर रूफटॉप है उसकी सारी की सारी रख रखाव की जानकारी, जो भी आपके वेंडर्स होंगे, जो भी वहां पर आपकी जिससे भी आप अपना फिटिंग करवाओगे, वो सारी की सारी रख रखाव की जानकारी पाँच साल तक उन्हीं के अंडर में रहने वाली है। और इसका कस्टमर केयर नंबर भी हमारा बनाया गया है, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो आपको वहां पे तुरंत आपको जानकारी उसका समाधान आपको देने वाले हैं। तो इस प्रकार से आप देखिए सब्सिडी के बारे में मैंने आपको बता दिया, जानकारी किस प्रकार से आप अप्लाई कर सकते हो वो भी मैंने आपको बता दी, वेंडर की जानकारी किस प्रकार से आप कर सकते हो, कैसे आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए आपके पास आपका बिजली का बिल होना चाहिए, आपके पास आपका एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए और यहाँ पर आपको अपना एक शपथ पत्र यहाँ पर आपको देना होगा। ये सारी की सारी चीजें अगर आपके पास है तो आप भी आज ही अपना इसका आवेदन कर सकते हो और पीएम सूर्य घर मुफ़्त बिजली योजना आप अपने घर पर लगाकर आप भी इस भागीदारी में भारत के साथ आप अपना योगदान निभा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर देना और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा ताकि ये हिंदुस्तान के प्रत्येक इंसान के पास पहुँचे और वो भी अपना पीएम सूर्य घर मुफ़्त बिजली योजना में अपना आवेदन कर कर वो भी इसके साथ हिस्सेदारी निभाकर मुफ़्त बिजली 300 यूनिट का फ़ायदा उठा सके। यही कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर ली जाए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।